अभी पाकिस्तान में जो twenty third council of heads of government की जो मीटिंग है शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन SCO की, वो चल रही है। रूल्स के मुताबिक हमारे प्रधानमंत्री जी को जाना था इसके लिए, लेकिन क्योंकि ये पाकिस्तान में हो रही है, क्वाइट ऑब्वियसली उन्होंने साफ मना कर दिया और हमारे जो फॉरेन मिनिस्टर हैं जयशंकर साहब, वो वहाँ गए हैं। मैं दुनिया को याद दिलाना चाहता हूँ कि जयशंकर साहब पाकिस्तान नहीं गए, जयशंकर साहब शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की मीटिंग के लिए गए। अगर ये मीटिंग होती ना होती तो कोई वजह नहीं थी कि भारत के विदेश मंत्री पाकिस्तान जाएं या किसी तरह की पाकिस्तान से बातचीत करें। हमने पाकिस्तान को बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर कर दिया है कि साहब, terrorism and talks do not go together, terrorism and trade do not go together. बम बंदूक के धमाकों के बीच में बातचीत नहीं हो सकती। ये हमारे प्रधानमंत्री जी ने काफ़ी देर पहले पाकिस्तान को क्रिस्टल क्लियर साफ कर दिया है कि अगर आप समझते हो कि आप दखल अंदाजी करोगे जम्मू कश्मीर में, टेररिज्म को जिलाने की कोशिश करोगे south of the Pir Panjals, हमारी इलेक्शंस के अंदर जो है कुछ दखल अंदाजी करने की कोशिश करोगे, तो आप नहीं कर सकते, ना कर पाए हो। और आप सोच रहे हो कि आप पंजाब में ड्रग्स भेज भेज के, हथियार भेज भेज के फिर से टेररिज्म को जिंदा करोगे, ड्रग्स खिला खिला के हमारे बच्चों को वहाँ कंट्रोल ज़ॉम्बी बना दोगे जो आपके इशारों पे नाचें, कठपुतली आपकी बन जाएं, तो फिर साहब आपको कीमत भी देनी पड़ेगी। There are there will be consequences for your actions. आपकी होछी हरकतों के लिए you will have to pay a bloody price. और वो प्राइस है कि साहब आपसे बातचीत तो नहीं होगी। और प्राइस तो साहब कुदरत पाकिस्तान से ले रही है। फ्लड्स हो रहे हैं, हर किस्म के भूकंप वहां आ रहे हैं। सबसे बड़ा भूकंप है इकोनॉमिक भूचाल, जो कि पाकिस्तान की फौज की बदौलत ये आज पाकिस्तान को झेलना पड़ा है। इकोनॉमी फटीचर मुल्क, तबाही की कगार पे इसकी इकोनॉमी आ गई है। दो रोज की रोटी अपने आवाम को नहीं खिला सकता पाकिस्तान। और साहब देखो, रस्सी जल गई ऐंठ नहीं गई। जरा अकड़ तो देखो साहब इस मुल्क की। ये बांग्लादेश में कू करा रहा है। बांग्लादेश जिसकी इकोनॉमी सन 2015 में इसकी इकोनॉमी से आगे बढ़ गई थी और उसकी तो पर कैपिटा जीडीपी इनकम तो 2021 में भारत से भी आगे हो गया था, हसीना वाजिद के नीचे। वो रेडीमेड गारमेंट्स का एक्सपोर्ट करके बहुत पैसे कमा रहे थे, समृद्धि आ गई थी। अनफॉर्चुनेटली कोविड आया, कोविड से उनकी ये जो रेडीमेड गारमेंट इंडस्ट्री हिट हुई, वहाँ पे जॉब्स की किल्लत पड़ी, लोगों में थोड़ी बहुत जब वो वो लोग विचलित हुए तो कूद पड़ी आईएसआई। अरे हम तुम्हें जिहादी उन्माद सिखाएंगे, हम तुम्हें जिहादी गदर के नज़ारे दिखाएंगे। किसको इकोनॉमी चाहिए अच्छी? दो रोज की रोटी ना मिले क्या फर्क पड़ता है, जिहादी उन्माद होना चाहिए, गदर होना चाहिए। और साहब गदर करा के छोड़ा। सीआईए ने मिलकर पाकिस्तान की आईएसआई के साथ जमायत इस्लामी का बखूबी फ़ायदा उठाया। वहाँ पे वहाँ पे सारी स्टूडेंट यूनियन इन्फिल्ट्रेट करी, तख्ता पलट कर दिया साहब। और आज नाच रहे हैं, कूद रहे हैं कि साहब हमने तो इकहत्तर की लड़ाई का आ, सारे नतीजे उलट कर दिए। अरे साहब बहुत देखते हैं क्या आपने उलट किए नतीजे, आपको कीमत भी चुकानी पड़ेगी। आप समझते हैं कि आप दुनिया भर में गदर करो, Pakistan भारत करो और आप यू कैन हैव सीटी बजाते हुए business as usual, no sir, ऐसा नहीं होगा। और ये पाकिस्तान को क्लियर कर दिया है। हमारे जो फॉरेन मिनिस्टर साहब जो इस वक्त एससीओ में बहुत बढ़िया उन्होंने स्पीच दी, उन्होंने बताया कि जो शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के फाउंडिंग चार्टर के तीन बड़े जो प्रिंसिपल थे, सेपरेटिज्म, एक्सट्रीमिज्म, टेररिज्म के बरखिलाफ, इसके लिए शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन खड़ी की गई थी। उन्होंने साफ कहा कि साहब अगर आप टेररिज्म को बढ़ावा देंगे जैसे पाकिस्तान दे रहा है, तो फिर ट्रेड नहीं होगा साहब, फिर टॉक्स नहीं होंगी साहब, फिर पीपल के फ्लोज बंद हो जाएंगे, मनी फ्लोज बंद हो जाएंगे, जो भी ट्रेड फ्लोज हैं वो सब बंद, फिर आप टेररिज्म पालिए और उसका उसका खमियाजा भुगतिए। ये उन्होंने दो टूक शब्दों में जयशंकर साहब ने पाकिस्तान को बता दिया है कि मैं अगर आया हूं तो ये मत समझो कि मैं तुमसे बैक चैनल बातचीत करने आया हूं या गुफ्तगू करने आया हूं, मैं शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की मीटिंग को अटेंड करने आया हूं। उन्होंने बताया दुनिया को कि देखिए दो बड़े कॉन्फ्लिक्ट हो रहे हैं, जो सप्लाई चेन्स जैसे कि जो कि रशिया यूक्रेन के बीच युद्ध हो रहा है, दुनिया की supply chain, monetary flows, trade flows ये बुरी तरह डिसरप्ट हुए हैं। और जो फिर मिडिल ईस्ट में जो युद्ध हो रहा है, Israel Gaza, Israel Hamas, Hezbollah और अब ईरान ईरान की भी जंग नज़दीक लग रही है। तो इसके चलते बहुत ज़रूरी है कि हम अपने फाउंडिंग प्रिंसिपल्स की तरफ फिर नज़र घुमाएं और हम देखें कि साहब हमको हमारे तीन दुश्मन है, टेररिज्म, एक्सट्रीमिज्म, सेपरेटिज्म। साफ दो टूक शब्दों में कहा हुआ है। ये चार्टर सारे शंघाई कोऑपरेशन के मुल्कों पर लागू है, जिसमें पाकिस्तान ने एंट्री ली चीन की बिना के ऊपर, चीन के दबाव के नीचे। और अब वो उसका होस्ट बन के बैठा है, जबकि खुद वो सबसे बड़ी टेररिस्ट स्टेट है दुनिया की। दुनिया भर में कहीं भी टेररिस्ट इंसिडेंट होता है उसके तार सीधे और सीधे ट्रेस किए जाते हैं टू पाकिस्तान।